नमस्कार मित्रों, आज के वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि मीन राशि वालों का आने वाला सात दिन यानी कि 8 MARCH 2021 से 14 MARCH 2021 तक का समय कैसा बीतेगा। आने वाले सात दिनों में मीन राशि वालों के जीवन में क्या-क्या परिवर्तन, क्या-क्या बदलाव होगा, तो अगर आप ये जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को बड़े ही ध्यान से आपको सुनना होगा। इस वीडियो के अंत में आपके आने वाले समय का अनोखा टोटका, भाग्यशाली रंग एवं भाग्यशाली अंक है, तो आप उसे भी देखें। मित्रों, यदि आप अपनी जन्म कुंडली, हस्तरेखा या अपने जीवन के बारे में अगर आप कोई भी बातें मेरे से पता करना चाहते हो तो अभी आपके सामने डिस्प्ले पर मेरा व्हाट्सएप नंबर है, जिस नंबर पे यदि आप मुझे कॉल या मैसेज करते हैं तो आपकी बात मेरे से हो जाएगी। दोस्तों, आने वाले सात दिनों में यदि आपके सेहत की बात करें, आपके स्वास्थ्य की बात करें, तो सेहत के दृष्टिकोण से आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। मित्रों, आने वाले सात दिनों से पहले यदि आप बीमार थे, आपके सेहत में कहीं कोई परेशानी, कहीं कोई समस्या था, तो आने वाले समय में उस परेशानी का अंत होगा एवं आपका सेहत, आपका स्वास्थ्य बहुत ज़्यादा मजबूत एवं बेहतर होगा। मित्रों, आने वाले सात दिनों से पहले यदि आपका पैसा कहीं रुक गया था, कहीं फंस गया था, तो आने वाले समय में अपने रुके हुए धन को प्राप्त करने का प्रयास आपको करना चाहिए, क्योंकि अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आने वाले समय में आपका आर्थिक जीवन बहुत ज़्यादा खराब होगा। तो आने वाले समय में इन छोटी-मोटी बातों पर आपको ध्यान देना चाहिए। दोस्तों, आने वाले समय से पहले यदि आपके घर परिवार में किसी भी व्यक्ति के साथ आपका संबंध खराब था, कमज़ोर हो गया था, तो आने वाले समय में अपने संबंध को मजबूत करने का प्रयास आपको करना चाहिए, क्योंकि यदि आप ऐसा नहीं करते हैं तो आने वाले सात दिनों में आपके घर का माहौल, आपके घर का वातावरण बहुत ज़्यादा खराब होगा। तो आने वाले समय में इन चीज़ों पर आपको ध्यान देना चाहिए। मित्रों, आने वाले समय में यदि आपके प्रेम संबंध की बात करें तो प्रेम संबंध के दृष्टिकोण से आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। आने वाले समय में यदि आप अपने प्रेमी या अपनी प्रेमिका से मुलाकात करते हैं तो आपका प्रेम संबंध बहुत ज़्यादा रोमांचक एवं बेहतर होगा। मित्रों, आप में से जो भी जातक नौकरी करते हैं, जॉब करते हैं, तो आने वाले समय में आपके नौकरी के क्षेत्र में आपके बॉस या आपके सीनियर के द्वारा आपको जो भी काम दिया जाए, आपको जो भी टास्क दिया जाए, तो उस काम को मेहनत, ईमानदारी एवं एकाग्रता के साथ आपको पूरा करना चाहिए, क्योंकि आपके आने वाले समय के लिए यह बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी एवं आवश्यक है। तो इसके बाद बात करते हैं कि आने वाले समय में आपके लिए अनोखा टोटका, भाग्यशाली रंग एवं भाग्यशाली अंक क्या है। मित्रों, आने वाले समय में आपके लिए भाग्यशाली रंग है केसरिया एवं पीला। आपके लिए भाग्यशाली अंक है तीन यानी कि थ्री। मित्रों, आने वाले समय में अपने समय को बेहतर एवं शानदार बनाने के लिए आपको प्रतिदिन भगवान सूर्य को अर्घ देना चाहिए। यदि आप ऐसा करते हैं तो आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। तो आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें। इस वीडियो के नीचे जय शनिदेव कमेंट कर दें एवं इस वीडियो को आप हर जगह शेयर कर दें। धन्यवाद।